हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा YouTube channel S H medicine hall में। आज मैं zerodol C R tablet नामक एक मेडिसिन प्रोडक्ट के बारे में बात करने जा रहा हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि zerodol C R tablet कौन सी कंपनी बनाता है और इसका कीमत क्या है, इसका कॉम्पोजिशन क्या है और इस टैबलेट का उपयोग क्या क्या उपचार के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक बिना स्किप के देखें। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस स्क्रीन पर आप जो दवा देख रहे हैं वो है zerodol C R tablet. इस zerodol C R tablet Ipca company द्वारा निर्मित है। यह आपका टेन टैबलेट्स की पैकिंग के साथ आता है, जिसका वर्तमान कीमत एट्टी थ्री रुपीज़ है। फ्रेंड्स, आप इस टैबलेट को किसी भी मेडिसिन की दुकान से बहुत ही आसानी से खरीद सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि इस टैबलेट में क्या कॉम्पोजिशन दिया गया है और इस टैबलेट क्या क्या प्रॉब्लम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस टैबलेट के अंदर aceclofenac controlled release 200 hundred M G composition होता है। फ्रेंड्स, इस zerodol C R tablet एक दर्द निवारक दवा है। यह आपका दर्द, रूमेटाइड अर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस, जोड़ों का दर्द, सूजन, कमर में दर्द, मांसपेशियों में दर्द, इसके अलावा किसी चोट लगने के वजह से होने वाली दर्द आदि से छुटकारा पाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड्स, यह बहुत ही फ़ायदेमंद टैबलेट है और इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। तो आप देखते हैं कि इसका डोज क्या है। एडल्ट के लिए इस टैबलेट की डोज प्रतिदिन भोजन के बाद एक टैबलेट लेना है। इसके अलावा फ्रेंड्स, मरीज की बीमारी के आधार पर ही इस टैबलेट की डोज डॉक्टर द्वारा मरीज की निर्धारित किया जाता है। फ्रेंड्स, यह बहुत ही असरदार टैबलेट है। तो चलिए फ्रेंड्स, आप देखते हैं कि कौन-कौन पेशेंट इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। गर्भवती महिलाओं और बच्चे को स्तनपान कराने वाली महिलाओं इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जिस पेशेंट को लीवर या किडनी की प्रॉब्लम है तो वो लोग इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेना चाहिए। फ्रेंड्स, zerodol C R tablet दर्द से राहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद टैबलेट है और इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। तो चलिए फ्रेंड्स, आप जान लेते हैं कि इस दवा का साइड इफ़ेक्ट क्या क्या है। इस दवा के साइड इफ़ेक्ट चक्कर आना, अपच, मिचली आना, पेट में दर्द आदि है। और फ्रेंड्स, साइड इफ़ेक्ट सभी स्थितियों में नहीं होते हैं। अगर आपको इस दवा का उपयोग करने के बाद कोई साइड इफ़ेक्ट दिखाई देती है तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। और फ्रेंड्स, एक बात कहना बहुत ही ज़रूरी है कि आप इस टैबलेट को लेने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। Zerodol C R tablet Ipca company का एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। इसको कहीं भी मेडिसिन स्टोर से आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए वीडियो बस इतना ही है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट कोई मेडिसिन प्रोडक्ट रिव्यू के वीडियो के साथ। तो आप सभी अच्छा रहे, स्वस्थ रहे और इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।